और अब बात करेंगे कॉंग्रिस की जहां कॉंग्रिस में कॉन बनेगा मुखे मंतरी एपिसोड को समाप्त करने के लिए पूरव मुखे मंतरी अशोग गहलोत ने कहा है कि किसी भी नेता को अति उत्साहित होने या फिर बयान देने नहीं जाहिए दरसल गहलोत ने खुद के बयान पर डामज कंट्रोल करते हुए कहा कि सीम फेस को विबाद देने की पीछे भाशपा की चाल है विधान सभा चुनाव से चंद महीने पहले पूर्व केंद्री, राज्यमंत्री, लालचन कटारिया के बयान पर कॉंग्रेस में घमासान जारी है अशोग गहलोत के फेस पर चुनाव मैदान में उतरने के बयान का कई कॉंग्रेसी नेताओं ने समर्थन किया बढ़ती गुटबाजी को ठामने के लिए अब खुद गहलोत मैदान में उतर आए है अशोग गहलोत ने साफ संदेश दिया है कि सियम का फेसला हाई कमान करेगा गहलोत का कहना है कि कॉंग्रेस में ये गलत परंपरा होगी अगर कोई नेताओं खुद को सियम चेहरे के तौर पर पेश करता है इससे मीडिया और जनता में गलत संदेश जाता है गहलोत ने मीडिया से बाचीत में कहा कि ये विवाद भाजबा का भियान है और भाजबा के इशारे पर जान बूच कर हवा दे जा रही है कोई विवाद ने चल रहा है मीडिया का एक सेक्शन जो है वो जान बूच कर ले बीजेपी के इशारों पर बीजेपी के इशारों पर ये अभियान चला रहा है हमारे कोई नेता बोलते कुछ है और छपता कुछ है ये अभियान बीजीपी का अभियान है कहलोत ने दावा किया कि पाजे के नेता एक जुट है कोई विवात नहीं है कहलोत ने कॉंग्रस के नेताओं के बयान का ठीक रा मीडिया पर भी फोड़ा उन्होंने कहा कि हमारे नेता बोलते कुछ हैं और मेडिया में चलता कुछ और है कहलोते उदैपूर में दिये गए अपने बयान पर भी सफाई दी और कहा कि मेडिया ने अपने रिसर्च से अलग मायने निकाल लिए मैं खुद कहता हूँ वरा पुरे देश के सब राजियों मैं पीससी में मीडिया से बाचीत में अशोग घेलोत ने राजिस सरकार पर निशान असाधा और सरकार को हर मोर्चे पर फेल बताया बहराल कहलोद के सीम को लेकर दिये गए बयान से साफ है कि अब कॉंग्रिस डैमज कंट्रोल में जुट गई है फिर भी देखना यही होगा कि अशो कहलोद के बयान के बाद लीजर्शिप विवाद पर ब्रेक लगता है या नहीं दिनेश ड्रांगी, First India News, जैपो